ब्रमान की द्यविव शक्तियों से भरपूर इन स्विच वर्ड का अपयोग इस तरह से किया जा सकता है। पहला विना लाइन वाले सफेद कागस के टुकडे पर अपनी इच्छा को पूरा करने वाले स्विच वर्ड को छाट कर नीली या काली स्याही वाले पैंसे लिखें इस इच्छा पूर्सी चिट को एक जगह रखकर इस पर पानी से भरा शीशे, स्टील या किसी भी धातों से बना गिलास रखें और उसे ढख दें, लगबग एक मिनट के बाद से दिन भर थोड़ी थोड़ी देर बाद एक एक घूट भरके इसका पानी पीते रहें और पानी कम होने पर गिलास में और पानी डालते रहें, हर बार पानी पीते समय अपनी इच्छा को पूरा होते इस क्रिया में समस्या के अनुसाल कुछ घंटे, कुछ दिन या कुछ महिने भी लग सकते हैं, लेकिन विश्वास और दिर्ण निष्टे के साथ उपाय करते हैने से लाप अवश्य मिलता है, इच्छा पूरी होने पर वो चिट जला दे और नई इच्छा के लिए नई चिट दूसरा उपयोग स्विच वर्स को किसी स्टीकर वाली टेप या डॉक्टर्स टेप पर लिख कर किया जाता है, इसे अपने शरीर के बाई तरफ हाथ पैल या किसी भी भाग पर चिपका दे, जो लोग बाई हाथ से काम करते हैं, वे अपनी दाई तरफ चिपाएं, खराब ह दूसरी चिप बनाएं और इच्छा पूरी होने पर चिप जला दे, तीसरी विधी के अनुसार स्विच वर्स को कागस की चिप पर बनाकर अपने तक्ये के नीचे रखें, ताकि रात को सोने पर इसका आसर रात भर होता रहे, इन तीनो सुरक्षित और आसान तरीकों में से किसी एक विधी को, क्या दो विधीओ को या जलदी इच्छा प्राप्त करने के लिए तीनों विधीओ का एक साथ इस्तिमाल किया जा सकता है, यदे किसी दूसरी वेक्ति की healing, या इच्छा पूर्ती के लिए switch words का इस्तिमाल करना है, तो एक आगस पर पहले उसका नाम पर लिखें और उसके चारो तरफ बंद बोल घेरा बनाएं उस शीट पर पानी का गिलास रखकर उसे दिन भर बार बार एक गूट पानी पिलाते रहें इसके अतिरिक उसके तक्ये के नीचे भी एक किट रख दें